Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे चैप्टर 4 Quadratic Equations और Quadratic Equations की exercise 4C को आज इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन कह रहा है find the nature of the roots of the following quadratic equation. अब यहाँ पर जो हमें Quadratic Equation दी गई ना, इस Quadratic Equation की हमें बताना है नेचर ऑफ द रूट्स, मतलब इनके रूट्स का नेचर। अब ये नेचर ऑफ रूट्स क्या होता है इसको पहले हम लोग समझेंगे, उसके बाद इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, अब ये नेचर ऑफ रूट्स को समझने के लिए आपको आना पड़ेगा पेज नंबर 195 में। अब इस टेबल को ध्यान से देखो तो हमें यहाँ पर क्या समझना, हमें समझना है नेचर ऑफ रूट्स, रूट्स का नेचर। तो रूट्स तो आपको पता ही होंगे क्या होता है। रूट्स जो हम लोगों ने फाइंड किए थे एक्सरसाइज 4B में, हर एक क्वेश्चन में रूट्स को फाइंड किया था ना, वही हमारा रूट्स है। जैसे कि अभी अगर याद नहीं तो ध्यान से देखो, हम लोग कैसे निकालते थे, अल्फा बीटा करके रूट्स निकालते थे, मतलब एक्स की वैल्यू निकालते थे ना, तो उन्हीं को हम लोग रूट्स बोलते थे। अब उन रूट्स का हमें नेचर बताना है, तो नेचर बताने के लिए यहाँ पर आपको तीन चीज़ समझनी पड़ेगी। पहली देखो, अगर d आपका जीरो से बड़ा होता है, अब ये d क्या है, d का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट। पिछली वीडियो में हमने आपसे पूछा था d का मतलब, तो आपने d का मतलब बहुत ही लोगों ने कमेंट करके बताया था। जिन लोगों ने जल्दी कमेंट किया था उनका कमेंट हमने नेक्स्ट वीडियो में भी लगाया हुआ है, और जिनका नहीं लग पाया तो वो अगली वीडियो में जो भी क्वेश्चन पूछे जाए उनको जल्दी से जवाब देना, ताकि आपका कमेंट भी नेक्स्ट वीडियो में लग सके। अब यहाँ पर देखो लिखा है d ग्रेटर देन जीरो, d का मतलब है डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट हमारा अगर जीरो से बड़ा है उस केस में हम लोग बोलते हैं रियल एंड अनइक्वल। जो हमारे रूट्स आते हैं ना, उन रूट्स को बोलते हैं रियल एंड अनइक्वल। क्लियर हो गया। अब ये d कैसे फाइंड करते हैं ये तो आपको पता होगा, एक्सरसाइज 4B में हर क्वेश्चन में हम लोगों ने ये किया हुआ है। अगर भूल गए हो तो यहाँ पर देखो, d को फाइंड करने का जो फॉर्मूला है वो होता है b square minus four A C होता है। ठीक है, d का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट, और डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला हमें ये दिया हुआ है। गॉट इट, समझ में आ गया। तो अगर d हमारा बड़ा होता है तो हम लोग बोलते हैं रियल और अनइक्वल। अगर d हमारा जीरो के बराबर होता है तो उसे बोलते हैं रियल एंड इक्वल। D अगर जीरो के बराबर है, यानी कि बोल सकते हो d अगर हमारा जीरो आ रहा है तो उसे बोलेंगे हम लोग रियल एंड अनइक्वल। अब यहाँ पर हमें दिया हुआ है d लेस देन जीरो। जब भी हमारा d जीरो से कम होगा, मतलब जीरो से कम क्या, जीरो से कम मतलब माइनस में हमारा d आ रहा होगा, उस केस में हम लोग बोलेंगे नो रियल रूट्स, क्योंकि वो हमारे रियल रूट्स नहीं होंगे, इसलिए हम लोग उस केस में बोलेंगे नो रियल रूट्स। ठीक है, अब पहले वाले क्वेश्चन में हमें सिर्फ यही लिख के बताना है। ठीक है, तो ये तीन चीज़ समझ में आ गई। D हमारा अगर क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है जीरो से, रियल एंड अनइक्वल। D हमारा जीरो बराबर है रियल एंड इक्वल। D जीरो से छोटा है तो नो रियल रूट्स हो जाएगा। गॉट इट। अब इसके क्वेश्चन नंबर हम लोग फर्स्ट में आते हैं। तो यहाँ पर एक्सरसाइज 4C का फर्स्ट क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। कह रहा है find the nature of the roots.
मतलब ये जो रूट्स है ना, इन रूट्स का हमें नेचर फाइंड करना है, बताना है कि भैया कौन सा किस नेचर का रूट्स है। मतलब ये Quadratic Equation जो, जो दिए गए ना, इन Quadratic Equations की हमें नेचर बताना है, ये किस नेचर का है। मतलब कि हमारा रियल अनइक्वल है, रियल है या इक्वल है, ये नो रियल रूट्स है, ये बताना है। समझ गए? तो चलो इसको हम लोग करते हैं सॉल्व। क्वेश्चन फर्स्ट में कहा है भैया कि यहाँ पर जो इक्वेशन दी गई है ना, इसमें हमें बताना है nature of the roots. Nature कैसे फाइंड करेंगे भाई? नेचर तो हम लोग तभी बता पाएंगे जब हमें डी पता होगा। तो डी पता तभी होगा जब हमें डी का फॉर्मूला पता होगा, मतलब डिस्क्रिमिनेंट का। डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला होता है d equals to b square minus b square minus four a c होता है। अब d को फाइंड करने के लिए हमें ए बी सी का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो ए बी सी इसमें कहाँ पर दिख रहा है? तो ए हमेशा क्या होगा हमारा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि टू है, बी हमेशा होगा हमारा एक्स का कोफिशिएंट जो कि एट है, और सी हमारा होगा फाइव। ठीक है, ये ए बी सी हो गया। अब हमें ए बी सी पता चल गया तो हम लोग क्यों ना अब इस इक्वेशन में, सॉरी इस फॉर्मूले में ये सब पुट कर दे और डी की वैल्यू फाइंड कर ले। तो यहाँ पर d equals to b square मतलब एट का स्क्वायर हो गया, और ये हो गया minus four into a into हमने सी कर दिया। तो यहाँ पर होगा एट एट जा सिक्सटी फोर माइनस होगा यहाँ पर, अ, ओके फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू जा हो जाएगा हमारे पास कितना फोर्टी, ये हो गया हमारे पास फोर्टी। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पर d मिल जाएगा ट्वेंटी फोर। Got it. अब हमें ट्वेंटी फोर मिल गया है। अब ये बताओ कि जो हमारा d है ये जीरो से बड़ा है या जीरो से बराबर है या फिर जीरो से छोटा है। अब देखो जीरो से हमारा d बड़ा है क्योंकि d हमारा ट्वेंटी फोर है। अब जब भी d हमारा जीरो से बड़ा होता है तो उस केस में जो हमारा नेचर होता है ना रूट्स का, हमारा नहीं रूट्स का जो नेचर होता है उस नेचर के अकॉर्डिंग हम लोग इसको क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे रियल एंड अनइक्वल। तो यहाँ पर लिख सकते हैं रियल, रियल कर दिया, एंड कर दिया, अनइक्वल कर दिया। Got it. देखो बस यही हमें करना था, कितना सिंपल है। अब इसी तरह इसी के दूसरे वाले में आ जाओ। यहाँ पर दिया है three x square minus two root six x plus two दिया है। अब इसको सॉल्व करने के लिए भैया फिर से हम लोग इसमें क्या करेंगे, फॉर्मूला लिख देंगे, जो कि लिखा हुआ है d equals to b square minus four a c है। अब सबसे पहले ए बी सी लिखेंगे, ए हो गया थ्री और बी हो जाएगा हमारे पास माइनस टू, ठीक है, रूट सिक्स, और यहाँ पर सी हो जाएगा हमारे पास टू। Got it. अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर लिखना है d इक्वल्स टू, यहाँ पर है b, मतलब b का स्क्वायर, यहाँ पर होगा टू, ये हो गया रूट सिक्स, यहाँ पर स्क्वायर कर दिया, माइनस है फोर इंटू ए ए इंटू यहाँ पर हमने टू कर दिया, गॉट इट। अब हमें क्या करना है, यहाँ लिखा d इक्वल्स टू, यहाँ पर स्क्वायर लगाए तो यहाँ पर हो जाएगा टू, माइनस टू का स्क्वायर मतलब फोर, और फोर यहाँ पर हो जाएगा, और रूट सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा सिर्फ सिक्स, सिक्स फोर ज़ा कितना होगा ट्वेंटी फोर आ जाएगा। माइनस कर देते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास फोर थ्री टू, तो यहाँ पर हो जाएगा ओके फोर टू ज़ा एट और एट थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब twenty four minus twenty four हम लोग करेंगे तो क्या आ जाएगा बताओ, twenty four into minus twenty four कर देंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा ज़ीरो। अब हमें पता है जब भी डी हमारा ज़ीरो होता है उस केस में हम लोग इसको बोलते हैं भैया रियल एंड इक्वल। क्या बोलेंगे, रियल एंड इक्वल बोलेंगे, गॉट इट। अगर आपको ये समझने में दिक्कत आ रही कि किसको क्या बोलेंगे तो सबसे पहले क्या करो, टेबल को खोल लो कुछ इस तरह से, ठीक है। जब हमने टेबल खोला तो देखा डी हमारा बड़ा है ज़ीरो के ज़ीरो से, तो उस केस में बोलेंगे रियल और अनइक्वल। तो यहाँ पर हमने क्या लिखा था, रियल एंड अनइक्वल। अब डी हमारा इस केस में आया दूसरे वाले क्वेश्चन में ज़ीरो, तो रियल और इक्वल बोल दिया, तो रियल और इक्वल हो गया, ठीक है। तो कितना सिंपल है ये करना। अब इसी तरह इसी के तीसरे वाले में आ जाते हैं। तो यहाँ पर दिया है five x square minus four x plus one equals to zero. तो इसमें ए बी सी हम लोग लिखेंगे तो ए हो गया हमारे पास फाइव, बी हो गया हमारे पास माइनस फोर, और यहाँ पर सी हो गया हमारे पास वन, और यहाँ पर हो गया हमारे पास d equals to b square minus four a c हो गया, समझ गया। अब यहाँ पर लिखा हमने डी, ठीक है, और यहाँ पर लिखा है बी, बी का मतलब हो रहा है यहाँ पर लिखेंगे हम लोग माइनस फोर का स्क्वायर कर दिया, minus four into a into c कर दिया, फोर फोर ज़ा हो गया यहाँ पर सिक्सटीन, माइनस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू वन मतलब ट्वेंटी। अब इन दोनों को हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस का फोर। अब बताओ डी अगर हमारा ज़ीरो से इस केस में क्या है, बड़ा है छोटा या इक्वल है, माइनस है ना, तो माइनस हमेशा ज़ीरो से छोटा होता है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो डी है हमारा वो छोटा है किससे, ज़ीरो से, ज़ीरो से भैया छोटा है। अब जब भी डी हमारा ज़ीरो से छोटा होता है उस केस में हम लोग बोलते हैं नॉट इक्वल, सॉरी रियल, ठीक है, ये बोलते हैं नॉट रियल बोलते हैं। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री के हमारे सोल्यूशन, कितना सिंपल है, है ना। अब आ जाते हैं इसी के फोर्थ वाले में। तो यहाँ पर फोर जो दिया है फाइव एक्स और x minus two plus six है। तो सबसे पहले क्या करो कि इसका अंदर मल्टीप्लाई करो, फाइव इंटू एक्स करोगे, five x into x five x square minus five two ज़ा टेन एक्स, और यहाँ पर हो गया plus six equals to zero, ठीक है। अब इसमें ए बी सी को फाइंड करेंगे तो ए हो जाएगा हमारे पास फाइव, बी हो गया हमारे पास माइनस टेन और सी हो गया हमारे पास सिक्स, डी हो गया हमारे पास b square minus four a c हो गया। अब यहाँ पर ना हमारे पास दिया हुआ है बी स्क्वायर, तो बी हमारे पास है माइनस टेन और यहाँ कर दिया हमने square minus four into A हमें दिया हुआ है फाइव और यहाँ पर सी दिया हुआ है सिक्स, और माइनस टेन का स्क्वायर कितना होगा, ये हो जाएगा हमारे पास हंड्रेड, तो यहाँ पर कर दिया हंड्रेड, ठीक है, तो डी। और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी सिक्स जा वन ट्वेंटी हो गया, यहाँ पर लिख दिया हमने वन ट्वेंटी कर दिया। अब वन ट्वेंटी और इसको माइनस करो तो माइनस का ट्वेंटी आ जाएगा, तो इस केस में फिर से हमारा डी कितना आया माइनस ट्वेंटी, तो ये हमारा छोटा हो गया ना ज़ीरो से। भैया डी जब छोटा होता है ज़ीरो से तब हम लोग बोलते हैं कि नॉट इक्वल, ठीक है, नॉट रियल बोलते हैं, रियल इक्वल निकल रहा है बार बार, ये है नॉट रियल, ठीक है। ये लो, ये हो गया हमारे पास फोर्थ। फिफ्थ को देखो, यहाँ पर दिया हुआ है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा हमारे पास ए, बी हो जाएगा माइनस फोर रूट फिफ्टीन, और यहाँ पर हो गया हमारे पास सी इक्वल्स टू हो गया फाइव, डी इक्वल्स टू हो गया हमारे पास B square minus four A C हो गया। अब जो बी है हमारे पास वो है माइनस फोर रूट फाइव, और यहाँ पर हमने कर दिया square minus four into A हमारे पास ट्वेल्व है और सी हमारे पास फाइव है, ये हो गया डी, ठीक है। अब यहाँ पर ना हमारे पास दिया हुआ है माइनस फोर रूट फाइव का होल स्क्वायर, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, ठीक है, रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास फाइव, और सिक्सटीन फाइव एट्टी होता है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे एट्टी, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास, सॉरी माइनस लगेंगे, लगा देंगे यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर फाइव फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व, गॉट इट। अब यहाँ पर हो गया हमारे पास एट्टी, और यहाँ पर हमने माइनस कर दिया। अब यहाँ पर ना एक मिस्टेक कर दी थी पहले, यहाँ पर मिस्टेक क्या हो गई कि यहाँ पर फिफ्टीन लिखा है और हमने गलती से यहाँ पर फाइव कर दिया, तो यहाँ पर होगा जब फिफ्टीन तो ये हमारा पूरा गलत हो जाएगा, ठीक है। अब फोर फोर ज़ा हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन और यहाँ पर रूट फाइव, रूट फाइव का स्क्वायर करोगे, सॉरी रूट फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास sixteen into fifteen, sixteen into हम लोग फिफ्टीन करेंगे दो सौ चालीस आ जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर लिख दिया दो सौ चालीस। अब यहाँ पर हो जाएगा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी और इंटू ट्वेल्व करेंगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा दो सौ चालीस। तो यहाँ पर जो डी आ रहा है हमारे पास वो आ रहा है ज़ीरो, क्या आ रहा है ज़ीरो। अब जब भी हमारा डी क्या होता है ज़ीरो के इक्वल होता है तो उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं, तो यहाँ बोलेंगे डी इक्वल्स टू ज़ीरो, तो इसको हम लोग बोलेंगे real and equal, real and equal. समझ गए इतनी बात, कितना सिंपल है, है ना। अब ये फिफ्थ हो गया हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी इस वजह से यहाँ पर गलत हो गया। अब इसका जो लास्ट वाला है ना उसको देखो, तो यहाँ पे लिखा है x square minus x plus two है। इसको पहले ए बी सी करो तो ए हो जाएगा हमारे पास वन, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट देखो जो होता है वो लिखते हैं, यहाँ पर कुछ नहीं, इसका मतलब वन है। बी हो जाएगा हमारे पास माइनस वन और सी हो जाएगा हमारे पास टू।
ए बी सी हो गया। तो यहाँ पर हमने d equals to b square minus minus four a c लिख दिया। अब यहाँ पर d equals to be की जगह पे हमने माइनस वन का स्क्वायर किया, माइनस किया फोर इंटू ए हो गया वन और सी हो गया हमारे पास टू। यहाँ पर वन माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, फोर टू जा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा d equals to minus seven. अब d हमारा आ गया माइनस सेवन, तो भैया यहाँ पर d हमारा क्या हो रहा है, d हमारा हो रहा है इस बार छोटा हो रहा है, किससे, ज़ीरो से। अब ज़ीरो से छोटा है उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं कि भैया ये है नॉट नॉट रियल. बस देखो इन सभी क्वेश्चन में हमें यही करना था और कुछ करना ही नहीं। देखो कितना सिंपल है, कितना इजी है ना। तो क्वेश्चन नंबर वन के हमने पूरे के पूरे पार्ट कर लिए। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू में। Question two, if a and b are distinct real numbers so that the quadratic equation this has no real roots. यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी, ए और बी है ये हमारे क्या है, अलग अलग रियल नंबर्स हैं, ठीक है। और फिर जो हमें ये Quadratic Equation दी गई है, ये हमारी quadratic equation no real roots है इसमें, तो इसको हमें सॉल्व करके बताना है। सिंपल सी बात है, सो that है मतलब इसे हमें प्रूफ करके दिखाना है कि ये इक्वेशन हमारी क्या है, नो रियल रूट्स की है, मतलब इसका नेचर जो है वो है नो रियल रूट्स का, ठीक है। अब नो रियल रूट्स कब होता है, किस केस में होता है भैया, जब हमारे पास जो डी होता है ना वो छोटा होता है ज़ीरो से। तो इसमें हम लोग सबसे पहले फाइंड करेंगे डी को। अभी ये बात नहीं समझ में आई तो अभी देखो समझ में आएगी, सब कुछ समझ में आएगा। यहाँ पर हमारे पास ये इक्वेशन है, अब इस इक्वेशन से सबसे पहले हम लोग निकालेंगे डी। क्या निकालने वाले हैं, डी। तो डी का फॉर्मूला होता है भैया b square minus four a c. अब जो ये एक्सरसाइज है ना, इस एक्सरसाइज में शुरुआत के दस क्वेश्चन में तो भैया यही सिर्फ डी का फॉर्मूला लगाना है, सॉल्व करके बता देना, सब में यही करना है, ठीक है। और आगे भी बीच बीच में थोड़ा बहुत हल्का फुल्का अलग है, नहीं तो सब में यही है पूरी एक्सरसाइज में। Got it. अब देखो बी हमारे पास यहाँ पर क्या दिया है पता नहीं ना, तो सबसे पहले ए बी सी को निकालो। पहले ए हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे लिखा है टू, ब्रैकेट में a square plus b square है। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास बी जो कि दिया हुआ है टू ए प्लस बी है, ए प्लस बी, और यहाँ पर हो जाएगा सी जो कि हमारे पास वन है, ठीक है। ये ये हमारे पास बी था, ए बी सी हमें पता चल गया, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें वैल्यू में पुट कर देंगे इस फॉर्मूले पे। बी हमारे पास दिया हुआ है टू, यहाँ पर है ए प्लस बी, ठीक है, और यहाँ कर दिया हमने होल स्क्वायर, है ना, यहाँ पर बी का स्क्वायर है तो यहाँ पर स्क्वायर कर दिया। अब यहाँ लिखा है माइनस फोर ए, ए हमें दिया हुआ है यहाँ पर टू, यहाँ पर है ए स्क्वायर और यहाँ पर प्लस बी स्क्वायर और यहाँ पर है हमारे पास इंटू सी मतलब वन है।
ठीक है। अब यहाँ पर देखो लिखा हुआ है टू, अगर टू का हम अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, सिंपल सा ये हो जाएगा हमारे पास फोर ए और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास कितना फोर बी, यही हो जाएगा, है ना। तो एक काम करते हैं ना, इसको पहले इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इसको ऐसे नहीं करते, अंदर मल्टीप्लाई नहीं करते हैं, इसको कुछ इस तरह से लिखते हैं कि जो ये टू है इसमें होल स्क्वायर है, मतलब टू में भी स्क्वायर लगा हुआ है, इसमें भी स्क्वायर है। तो जब इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो यहाँ पर भी स्क्वायर लग जाएगा, यहाँ पर भी स्क्वायर लग जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर, टू टू ज़ा फोर। अब बात करते हैं इसकी, तो ये तुम्हें कुछ इस तरह से दिखेगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर में। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा भैया, ये हो जाएगा हमारे पास ए स्क्वायर, ठीक है, plus B square plus two A B हो जाएगा। गॉट it, ये हो गया हमारा। अब यहाँ लिखा माइनस, अब यहाँ लिखा है फोर, ठीक है। अब ये फोर टू ज़ा क्या हो जाएगा एट, और एट के अंदर मल्टीप्लाई करो तो एट ए स्क्वायर और यहाँ पर हो जाएगा माइनस, देखो ये माइनस ये plus, plus minus minus eight B square, समझ गया। अब इस फोर का हम लोग अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर ए स्क्वायर हो गया हमारे पास, प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ कर दिया फोर टू जा एट, यहाँ पर फोर बी स्क्वायर होगा, एट ए बी हो गया, ठीक है, माइनस एट ए स्क्वायर और यहाँ कर दिया माइनस एट बी स्क्वायर, ये आ गया। अब इसको देखो, यहाँ पर फोर ए स्क्वायर है, यहाँ पर एट ए स्क्वायर है, इसको सॉल्व कर दोगे तो कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा माइनस फोर ए स्क्वायर आ गया। अब यहाँ पर है फोर बी स्क्वायर है और यहाँ पर है माइनस एट बी स्क्वायर है, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर माइनस फोर, यहाँ पर बी स्क्वायर आ गया और यहाँ पर हो जाएगा प्लस एट ए बी हो गया, समझ गए। अब हमें दिख रहा है कि इन सभी में हम लोग फोर को कॉमन कर सकते हैं, माइनस फोर को कर दिया कॉमन, अंदर बचा हमारे पास A square plus B square, यहाँ बचा माइनस ए बी बच गया, ठीक है। अब ये A square B square minus A B, ये किसका फॉर्मूला होता है, मतलब टू ए बी बचेगा क्योंकि एट है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर टू ए बी, तो ये किसका फॉर्मूला होता है, ये होता है ए माइनस बी के होल स्क्वायर का। तो यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस फोर और यहाँ पर हो गया हमारे पास ए माइनस बी और ये हो गया होल स्क्वायर, ये हो गया हमारे पास डी। तो ध्यान से देखो, ये जो डी हमारा आया है ये कैसा आया है, ये हमारा माइनस में आया है, और जब भी हमारा माइनस में आता है तो वो हमारा क्या हो जाता है, वो हमेशा ज़ीरो से छोटा होता है, है ना, ये बात तो पता ही होगी। तो इस केस में हमारा जो डी है वो क्या है, छोटा है ज़ीरो से। अब भैया डी ज़ीरो से छोटा होता है तो उस केस में क्या होता है, नेचर रूट का, रूट्स का नेचर होता है भैया, बताओ जल्दी से, उस केस में नेचर होता है नो रियल रूट्स हो जाता है, सिंपल है, नो रियल रूट हो जाएगा, ठीक है, या फिर लिख दो नॉट रियल, बस इतना ही कर सकते हो। ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का सोल्यूशन। कितना सिंपल है ना। क्वेश्चन ने क्या कहा था, ए ओ बी हमारा कोई भी रियल नंबर है, तो यहाँ पर ए भी देखो आ रहा है ना, यहाँ पर कोई भी रियल नंबर कर दोगे करोगे तो भी हमारा जो ये डी आएगा ना वो हमेशा क्या होगा, हमारा माइनस में होगा, तो यहाँ पर आ जाएगा नो रियल रूट्स। बस यही हमें प्रूफ करना था, हो गया। तो क्वेश्चन टू हमारा कंप्लीट। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। Question three, show that the roots of the equation x square plus p x minus q square equals to zero are real for all real value of p and q. Question three ने कहा है कि भैया जो हमें इक्वेशन दी गई ना, इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं, इस इक्वेशन को सॉल्व करके बताओ और बताओ कि जो इसके रूट्स आएंगे वो क्या रियल होंगे। रियल किस केस में होंगे कि अगर हम लोग p की वैल्यू और q की वैल्यू में कोई भी रियल नंबर लिख देंगे तो। समझ रहे हो क्या करना है हमें, इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करके देखना है कि भैया ये रियल है या नहीं है, बस इतना ही समझो। तो चलो इसको हम लोग करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर x square plus p x minus q square दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर थ्री में, ठीक है। तो इसमें हम लोग ए बी सी को लिख लेते हैं। तो ए हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, बी हो जाएगा हमारे पास पी और सी हो जाएगा हमारे पास माइनस क्यू दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा माइनस का क्यू स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब हमें ये फाइंड करने के लिए सबसे पहले पता होना चाहिए डी का फॉर्मूला, जो कि होता है b square minus four a c. अब यहाँ पर हम लोग डी की जगह पे डी लिखा, बी की जगह पे हम लोग लिखेंगे पी का स्क्वायर और यहाँ पर हो जाएगा minus four a c, a हमारे पास वन है और सी हमें दिया गया है माइनस क्यू स्क्वायर। यहाँ पर डी हो गया हमारे पास पी स्क्वायर, पी स्क्वायर है। अब देखो minus four into minus q, minus minus हो गया प्लस, यहाँ पर हो गया फोर क्यू स्क्वायर हो गया, got it, p square plus four q square हो गया। अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या कहा था, पी क्यू हमारे पास कोई भी रियल वैल्यू हो सकते हैं। अगर यहाँ पर कोई भी रियल वैल्यू पी क्यू होंगे तो ये हमेशा डी क्या होगा, जीरो से हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा ना। और जब भी जीरो से बड़ा हमारा डी होता है उस केस में हम लोग क्या बोलते हैं कि ये हमारा रियल रूट है, यही बोलते हैं ना। तो बस सिंपल है, हमें क्या करना है, यहाँ पर लिख देना है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे भैया कि डी हमारा क्या है, बड़ा है ज़ीरो से। अब भैया डी हमारा ज़ीरो से बड़ा है तो सिंपल से कह दो hence proof the roots are, roots are real, ठीक है। बस यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा आंसर। देखो बहुत सिंपल है, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है भाई for what value of k, k की हमें यहाँ पर वैल्यू बतानी है, are the roots of the quadratic equation this real and equal. अब इसको समझो, क्वेश्चन कह रहा है कि भैया के की क्या वैल्यू होगी कि अगर हमारा ये Quadratic Equation है, इसमें के की वैल्यू रखने के बाद जो हमारे ये इक्वेशन है वो पूरी तरह से रियल और इक्वल बन जाए। मतलब इस इक्वेशन का जो नेचर है ना वो हमारा क्या बन जाए, रियल और इक्वल। समझ पाए?
नहीं समझ पाए तो इतना समझो कि हमें सिंपल सा क्या करना है, फाइंड करनी है ऐसी के की वैल्यू कि उस के की वैल्यू को इस इक्वेशन में अगर हम पुट कर दें और पुट करने के बाद दोबारा सॉल्व करें तो हमारा जो रूट्स आए उसका नेचर हो रियल और इक्वल। बस यही समझना है। तो उसके लिए हम लोग पहले सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। तो बिल्कुल यार वैसे ही सॉल्व होगा जैसे क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने वन को किया है, टू को किया है, थ्री को किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं इसके हम लोग सोल्यूशन पे। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो फोर है इसमें सबसे पहले हमें डी निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पर डी का जो फॉर्मूला होगा वो होगा हमारा b square minus four a c हो जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले ए बी सी पता करते हैं। तो ए हमारा एक्स का कोफिशिएंट होगा जो कि थ्री है, यहाँ पर बी हो जाएगा हमारे पास टू के हो जाएगा, ये पूरा ले लेंगे यहाँ पर, और सी हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर ट्वेंटी सेवन। ये हो गया ए बी हमारे पास सी। अब यहाँ पर ना हम इस वैल्यू को पुट करते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास d equals to b square, मतलब टू के का स्क्वायर कर दिया, टू के और ये कर दिया हमने स्क्वायर, माइनस कर दिया four into a into c कर दिया हमने ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब यहाँ पर स्क्वायर है इसका मतलब हो गया टू के स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर होगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सेवन करोगे थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर आ जाएगा। अब यहाँ पर ना देखो ये लिखा हुआ है four k square minus two three four, ठीक है, ये हम ले आए सॉल्व करके। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था कि भैया हमें के की वैल्यू बताने की जो हमारा इक्वेशन है वो हो जाए रियल एंड इक्वल हो जाए। और रियल एंड इक्वल कब होता है, जब हमारा d बराबर होता है ज़ीरो के। जब d बराबर होता है ज़ीरो के उसी केस में रियल और अनइक्वल होता है, सॉरी रियल और इक्वल होता है हमारा नेचर रूट्स का, है ना। तो यहाँ पर जो d है वो आया है हमारे पास four k square minus three hundred twenty four equals to zero, ठीक है। ये माइनस का इधर चला जाएगा, प्लस का थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर कर दिया, और यहाँ पर फोर मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा, यहाँ पर स्क्वायर, इसको हम लोग फोर है यहाँ पर, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एट्टी वन, यहाँ पर रूट स्क्वायर लगा हुआ है तो स्क्वायर हटेगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास रूट, तो ये हो जाएगा रूट एट्टी वन और ये हो जाएगा हमारे पास प्लस माइनस नाइन, ठीक है। तो ये हो जाएगा k equals to plus nine और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास k equals to minus nine. बस ये वैल्यू हमें निकालनी थी तो ये वैल्यू आ गई क्वेश्चन नंबर फोर की। कितना सिंपल है, है ना। ये बात समझ में आई कि ये d इक्वल्स टू ज़ीरो कैसे हुआ? देखो नहीं समझ में आई तो एक बार फिर से हम बताते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या कहा था, क्वेश्चन ने कहा था कि भैया k की ऐसी वैल्यू बताओ कि जब हम लोग k की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर दे तो हमारा जो इक्वेशन ना क्या हो जाए, रियल और इक्वल हो जाए। कुछ इस तरह से क्वेश्चन कहना चाह रहा था। तो रियल और इक्वल किस कंडीशन में होता है, जब d हमारा बराबर होता है ज़ीरो के, तभी रियल और इक्वल आता है, सॉरी इक्वल बोलेंगे यहाँ पर, ठीक है। रियल और इक्वल तभी आता है जब d इक्वल्स टू ज़ीरो होता है। इस वजह से यहाँ पर हमने d इक्वल्स टू ज़ीरो करके यहाँ पर सॉल्व कर दिया, समझ गया। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाओ तो क्वेश्चन फाइव भी बिल्कुल क्वेश्चन नंबर हमारे फोर की तरह है। यहाँ कह रहा है for what value of k are the roots of the quadratic equation this real and unequal.
अब k की वैल्यू हमें फिर से बतानी है, तो देखो बहुत सिंपल है ये भी, कैसे करेंगे। पहले तो हम लोग इस इक्वेशन को लिख लेते हैं जो भी क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया हुआ है। एक मिनट, यहाँ पर दिया हुआ है हमें के एक्स, यहाँ पर कर दिया के एक्स, ब्रैकेट में दे दिया गया है x minus two root five दे दिया गया और bracket close plus ten equals to zero, ये हमको दे दिया गया, ठीक है। अब के एक्स का अंदर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास के, ये हो गया x square minus two root five और ये हो गया हमारे पास के एक्स प्लस यहाँ पर कर दिया टेन इक्वल्स टू हमने कर दिया यहाँ पर ज़ीरो, ये हमारी हो गई, ठीक है। के एक्स का हमने अंदर मल्टीप्लाई किया तो अब सिंपल से हम लोग बोल सकते हैं कि जो हमारे पास ए है वो क्या हो जाएगा, के हो जाएगा एक्स का कोफिशिएंट, और बी हमारे पास जो है वो हो जाएगा minus two root five k हो गया, और जो सी है वो हो जाएगा हमारे पास टेन, ठीक है। अब यहाँ पर सिंपल सा हम लोग डी का फॉर्मूला लिख देंगे, वो भी होता है D B square minus four A C होता है, ठीक है। अब यहाँ पर बी दिया है हमारे पास माइनस टू रूट फाइव और ये हो गया हमारे पास square minus four into k into यहाँ पर हमने कर दिया टेन, ये हमने कर दिया। अब यहाँ पर है minus two root five whole square, two का स्क्वायर होता है फोर, रूट फाइव का स्क्वायर होता है फाइव, फोर फाइव से कितना हो जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी हो जाएगा, तो यहाँ पर कर दिया ट्वेंटी और यहाँ पर ना के भी था, हमने के नहीं लिखा तो यहाँ पर लिख दिया हमने k square minus four into ten forty हो गया और यहाँ पर हमने ले लिया के। अब ये आ गया डी। अब क्वेश्चन ने क्या कहा था कि भैया के की ऐसी वैल्यू बताओ कि जब हम लोग इक्वेशन में पुट करें ना, है ना, इस तरह से क्वेश्चन ने कहा कि हम लोग पुट करें, हम एक तरह से आपको समझाने के लिए बता रहे हैं कि के की वैल्यू बताने की जो हमारी इक्वेशन है ना वो बन जाए क्या, ओके रियल एंड इक्वल बन जाए। और रियल और इक्वल तभी बनती है जब हमारा डी क्या होता है, बराबर होता है ज़ीरो के, इस केस में बनती है। तो यहाँ पर डी हमारे पास ये है, तो यहाँ पर लिख दिया हमने twenty k square minus forty k equals to zero कर दिया। इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, ट्वेंटी, ओके ट्वेंटी कॉमन ले सकते हैं ना, तो यहाँ हमने ले लिया ट्वेंटी के को कॉमन। तो जब ट्वेंटी के हमने कॉमन ले लिया तो हमें यहाँ पर कितना मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा हमें, ओके ये हो गया हमारे पास के माइनस ट्वेंटी मिल जाएगा, ठीक है, ये मिल जाएगा। अगर हम लोग कुछ इस तरह से सॉल्व करेंगे तो हमें के की वैल्यू तो मिलेगी नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ट्वेंटी मिल जाएगा, हम्म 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 नहीं नहीं एक मिनट, ट्वेंटी नहीं, यहाँ पर जी टू होगा, ठीक है, ठीक सही हो रहा है, ऐसा ही करना है, इक्वल्स टू हो जाएगा ज़ीरो। अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर जो ट्वेंटी है हमारा, ठीक है, ये के के साथ यहाँ पर मल्टीप्लाई में, ठीक है, क्या है मल्टीप्लाई में। अब ये इसको इधर भेज देते हैं, कुछ इस तरह से समझो, इसको हमने एक ब्रैकेट में कर दिया, इसको हमने एक ब्रैकेट में कर दिया। अब समझो तो ये एक रूट हो गया, दूसरा ये हमारा रूट हो गया, समझ गया। अब ये दोनों इक्वल किसके हैं, ज़ीरो के। नहीं समझ में आया तो फिर से देखो, हमने क्या किया, इसमें से ट्वेंटी यहाँ देखा और फोर्टी यहाँ देखा, तो हमने ट्वेंटी के को कॉमन ले लिया, ट्वेंटी के को कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा सिर्फ के और यहाँ बचा टू, ठीक है। हमने फिर इसे एक ब्रैकेट में कर दिया और इसे एक ब्रैकेट में कर दिया, तो ये दोनों ज़ीरो के इक्वल हो गए। तो यहाँ पे लिखा twenty k equals to zero और यहाँ पर हमने कर दिया k minus twenty equals to zero. अब ये मल्टीप्लाई में इधर चला जाएगा डिवाइड में, तो के इक्वल्स टू ज़ीरो हो जाएगा। अब ये हमारे पास माइनस में इधर चला जाएगा तो ये प्लस में हो जाएगा, तो के की भी ये वैल्यू हमें मिल गई, k equals to zero. Okay यार ट्वेंटी नहीं है टू है, ठीक है, बार बार ट्वेंटी हो रहा है, तो ये हो गया हमारे पास टू। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव का हमारा सोल्यूशन, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखो बहुत सिंपल, कुछ नहीं करना, बस ये फॉर्मूले को रट लो। अगर नहीं भी रटोगे ना तो बार बार करते रहोगे पाँच छः क्वेश्चन तो अपने आप रट जाएगा। तो इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फाइव तक ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जो भी शुरुआत के पाँच लोग, पाँच लोग जो भी डी का फॉर्मूला कमेंट करके बताएंगे, उनका कमेंट हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर लगा देंगे। तो क्या करना है, डी का कमेंट आपको करना है, डी के फॉर्मूले का, मतलब डी का फॉर्मूला क्या होता है ये, ये कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना, या फिर आप कुछ बताना चाहते हो ताकि आपको जल्दी से और अच्छे समझ में आए तो वो भी आप हमें अपना आइडिया बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।